कॉल्डिलिया क्रूज ड्रग केस में जिस सरा से फर्जी वाड़ा किया गया लोगों को चिन्हित करके पकड़ा गया फर्जी मामला बनाया गया आरियन खान को और लोगों को फसाया गया यह सारा जो भी वानखेड़े खेल खेल रहे थे उसमें केपी गोसाबी और मनीज भानुसाली यह सबसे मुख्य भूमिका में थे जो इन्फॉर्मर था दिल्ली से जिसने कुछ तस्वीरे भेजी थी कुछ नाम भेजे थे उन नामों में काशिव खान का भी नाम था काशिव खान की तस्वीर भी केपी गोसाबी को शेर की गई थी काशिव खान पोर्ट के जरिये कुरूस पर गया और काशिव खान को और उसके साथ और एक दुबई का व्यक्ति है जिसके बारे में बाद में खुलासा करेंगे वानखेडे ने इन लोगों को डिटेन नहीं किया अगर खबर के आधार पर वानखेडे ने लोगों को चिन्नित करके अलग करने का काम किया था तो वो काशिव खान को क्यों नहीं डिटेन किया गया एक वाइट दुबई नाम का केरेक्टर है जिसका हम बाद में जिक्र करेंगे आने वाले दिनों में जो पूरी तरह से ड्रग का खेल देज भर में चलाता है वाइट दुबई काशिव खान गोसावी के चैट में हैं उनकी तस्वीरे भेजी गई और वानखेड़े ने उन्हें कुरूज पर जाने दिया दो दिन धडलले से कुरूज पर ड्रग पार्टी चली काशिव खान ने पूरा खेल किया वाइट दुबई ने खेल किया इन लोगों को सेफ पैसेज दिया गया आज हमने सवाल खड़ा किया है ट्विटर के माध्यम से तस्वीरे डाली है जो इन्फार्मर है दिल्ली का उसका वाट्साप चैट डाला है केवी गोसाई उस पर लिखा हुआ है लेकिन कुछ लोग सवाल खड़ा करेंगे फिर वॉट्साप चैट को रिलीज करूँगा फिर हमारा सवाल है कि वानखड़े जवाब दें कि काशिव खान से आपका क्या रिष्टा है तस्वीर के बाद काशिव खान को आपने क्यों नहीं डिटेंड किया क्यों काशिव खान कुरूज पर पहुंच गया क्यों काशिव खान ने पार्टी महाँ पे मनाई वापसी में आपने उसे क्यों नहीं पकड़ा गोव में वो बैठा है उसे क्यों नहीं बुलाया जा रहा है क्या वो आप क्या रिस्ता है आज तक आप गोव के भी जोर्नल डारेक्टर हैं गोव में पूरे देश का और दुनिया को पता है कि ड्रक टूरिजम बड़े पैमाने पे चलती है गोव पे छापे मारी क्यों नहीं होती काशिव खान ये वानखेडे का कलेक्टर है प्रावेट आर्मी का मेंबर है गोवा का पूरा खेल काशिव खान के जरिया चलता है हमें लगता है कि वानखेडे को काशिव खान को लेकर बताना पड़ेगा कि क्यूं उसे बचाया जा रहा है अगर वे बचा रहे हैं तो NCB के वरिस अधिकारियों की जिम्मेदारी बनती है के काशिफ को बुलाएं जानकारी लें और उसमे कारवाई करें एक खतरनाक वेक्ति जो देश में कई मामलों में जिसमें मुकदमे दर्ज हैं मेरी जानकारी के अनुसार वो एक कोट से भगोडा गोशित है और फिर भी देश में एक टीवी फैशन टीवी का हेड बनकर घूम रहा है सारा रेकड चला रहा है और एंसीपी के अधिकारी वानखेडे उसे क्यों बचा रहे हैं यह जबाब वानखेडे को देना होगा